नमस्कार आप देख रहे हैं पलपननीूज। आज हम आपको दिखाने जा रहे हैं चोदरी देविलाल विष्विध्ध्यले में अभय सिंग चोटाला द्वारा जो है एक कारेकरम का अयुजन किया गया इस कारेकरम का अयुजन फैकल्टी हाउस में किया गया कि अगर ये सब जीजे नहीं हो तो बड़ा भैद भाव भारे भी तो उस भैद भाव को मिठाने के लिए आप जैसे दोगी बड़ी सब जिरूरत है, आप इस भैद भाव को मिठाने में बड़ी दूमी का जबा सकते हो, क्योंकि गौवर्मेंट स्कूल में तो वच्छा जिसके पास कम पैसे होगे और जिसकी इच्छा पढ़ने के होगी, इच्छा पढ़ने के होगी, यहां से वो गड़ा अप्टी एजुकेशन लेकर जाएगा तो फिर वो प्राइवेट जो इसी की सब्सक्राइगा, उनको पेना के उनका मुदावला करता है, उनकी मुदान जन्यम्त बाइचाब एक पोजिट्व एनर्जी आई पास का मुदावला के इस्वाइब के इस्वाइर के शी को लेकर के, पहले पर देश वरके लोगों में जातर है, पर देश के लोगों में सुप्रिम पोर्ड के फैसले को प्ता से दादू पराय जाएए, इसके लोगों में जागर्टी पैदा करने का अपना है, उसी का नतिज़ा है कि आज आज आजारों लोग उस पानी की लड़ाई के लिए जहां पुरुष आते हैं, वहां उतने ही संख्या में महिलाएं भी आते हैं, कि हर्याना पर्देश के लोगों के साथ में आये होगे। मैंने उसके साथ साथ पर्देश पर्देश के जो वकील हैं, उनसे भी जागर्टी सिशुपे बात जित करीर, उनसे भी खाक कि पर्देश के लड़ाई में आपको भी अपना एक बड़ा युद्दान देना चाहिए, आज एस्वाईयर की जुरूर्त है, वहीं हमारे बच्च में हमें, वहीं एक दिन का, दो दिन का स्वे में मिलेगा, हम युद्विस्टी जाएंगे, और युद्विस्टी के अंदर जहां बच्चों को सारी बातों की, एक बच्चे की क्या जुम्यवारी है, उसके लिए हमने अपने एक इंशोक्ती बिंग बना रहे हैं, जो जाद करके, बच्चों के साथ बैटकर के, इंट्रेक्शन करके, उनकी अपने जुम्यवारी को कैसे निवाया जास के, कैसी उनकी जुम्यवारी हैं, उनको लेकर के वो आगे पड़े, कैसे बच्चों में आवरनेस्ट पैदा करे, कि बच्चा पढ़े गा कल को, फलको उसका पू पुछेंगे कि इस सर्कार के बढ़ने के बाद या पिछ्छी सर्कार के तो रहा है किस तरह की फैस्टिटी आपको जीगी जिसकी विज़े से आप एक अची एजमिशन देश कोई और हम उनको आने वाले समय में अपनी सर्कार बढ़ने किस किसम की विदाएं और उनको देंग कि इच्छा से अपनी एजुकेशन को पूरा ना पर सोगे हम इसके लिए उनके साथ खर्चा करेंगे और उनी से फीड़ दे करेंगे हमारी सर्कार बढ़ने के बात उस चीज़ को लागू करेंगे ताकि पविश्य में आज जो हमारे सामने दिक्कत है खतम हो जाए आज भी लिटरेसी में हरियाना परदेश बहुत पिछडा हुआ है जबकि हम दिली के स्राउंडिंग है सबसे पहले हमारे यहां पे जब देश अजाद नहीं हुआ था उससे पहले हमारे यहां एजुकेशन के हब बने तो आज से कोई मेरे खाल सो साल पहले रोग तक के अंदर पिछड़े में यह पिछड़ा पन दूर हो हर बच्चा पड़ा लिखा हो ताकि उसको कल को केवल खेती पर निर्वना करना परे अपने मावा पर निर्वना करना परे आने वाड़े समय में उस समय में अपने पैरों पे खड़ा हो करके अपने प्रिवार का पालन पोशन कर में इसके लिए हम इन्ही शिक्ष्ण कों से पूछ करके ऽूरी सी बढ़ एंगे रूजिए उस पारिश की इत्यविसनगों को आरह मृ नागे जाएं